मैं Yashwardhan आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। खुश रहें, आबाद रहें, जिंदाबाद रहें, हंसते खेलते गाते रहें। CUET Adda247 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है ना। साथ में आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट पे जाएं Geography के वन शॉट्स के लिए। साथ ही में आप CUET Adda247 का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और वहाँ जो है आपको नोट्स मिल जाएंगे। और ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ऐप स्टोर गूगल प्ले स्टोर से या गूगल पे जाकर के ऐप जरूर डाउनलोड करें। ऐप आपकी सफलता की कुंजी है, ठीक है। तो international trade बुक सेकंड का India people and economy, international trade जो है हमारी दोनों बुक्स के अंदर है, फंडामेंटल ऑफ ह्यूमन Geography के अंदर आ, हम वर्ल्ड सिनेरियो में international trade देखते हैं और पढ़ते हैं और समझते हैं। और साथ ही में इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी जो बुक सेकंड है इंडियन Geography से रिलेटेड, ठीक है ना, इंडियन ह्यूमन Geography से रिलेटेड अगर मैं सही कहूँ तो, वहाँ पर international trade देखेंगे। इंडिया का एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट की बात करेंगे कि इंडिया कितना एक्सपोर्ट कर रहा है, क्या इंपोर्ट कर रहा है, 1951 से लेकर के और आज तक का जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है, हमारी जो international trade पॉलिसीज़ हैं, हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है। साथ ही के अंदर हम देखेंगे कि हमारे international trade के अंदर बढ़ने में सबसे इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स कौन से हैं। साथ में ही क्योंकि हम पोर्ट्स को gateway of the international trade कहते हैं, इसलिए हम इंडिया के पोर्ट्स भी पढ़ेंगे कि सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स, पोर्ट्स मतलब बंदरगाह, जैसे कांडला, मुंद्रा, ईस्ट कोस्ट पर पोस्ट और वेस्ट कोस्ट के पोस्ट पोर्ट्स जो हैं हम देखेंगे और समझेंगे। चलो भाई, तो क्लास शुरू करते हैं। तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की बात करते हैं। इंडिया जो है, जब हम आज़ाद हुए तो एक कमज़ोर देश थे आफ्टर द इंडिपेंडेंस, लेकिन धीरे धीरे हम लोगों ने मजबूती लेना चालू किया। 1950-51 की बात करें तो हम बहुत कम चीज़ें एक्सपोर्ट करते थे। एक्सपोर्ट मतलब माल को बाहर भेजना। कोई भी देश तभी एक इम्पॉर्टेंट बिजनेस डेवलप्ड कंट्री बन सकता है जब वो ज़्यादा से ज़्यादा माल को बेचे और उसके माल की डिमांड जो है, उसके गुड्स की डिमांड जो है, उसके कंज्यूमर गुड्स की डिमांड जो है, उसके मैन्युफैक्चरिंग गुड्स की डिमांड जो है, उसके रॉ मटेरियल की डिमांड पूरी दुनिया में हो, वो कंट्री डेवलप करती है, उसका बिजनेस, उसका इको डेवलप करता है। लेकिन जब देश आज़ाद हुआ तो बहुत कमज़ोर था, तो हम इंपोर्ट करते थे। इवन चावल और दाल और साथ में गेहूं भी हमें इंपोर्ट करना पड़ता था। तो पहले अगर हम डायरेक्शन की बात करें, बिजनेस और एक्सपोर्ट इंपोर्ट की डायरेक्शन की बात करें, तो हम आ, हम यूरोप से और अमेरिका से बहुत सारे जो है कंज्यूमर गुड्स और मैन्युफैक्चरिंग गुड्स मंगवाते थे। धीरे धीरे जब हम डेवलप होने लगे 1991 के अंदर, जब लिबरलाइजेशन, एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन इंडिया में आया, तो धीरे धीरे ये ट्रेड डायरेक्शन बदली और इंडिया एक्सपोर्ट भी करने लगा, बड़ी मात्रा में हम सामान एक्सपोर्ट करने, लेकिन फिर भी आज भी हम लोग जो हैं वो इंपोर्ट कर रहे हैं। पेट्रोलियम की इंपोर्टिंग होती है, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स की इंपोर्ट होती है, लेकिन धीरे धीरे लगातार जो है इंडिया international trade में अपनी धाक जमा रहा है। और आपको पता है कि आज पाँचवें नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, ठीक है ना। तो इंडिया के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पड़ेंगे। एक्सपोर्ट इन सिंपल माल को भेजना, भारत से बाहर माल को भेजना अलग अलग कंट्रीज में। इंपोर्ट मतलब भारत में माल को मंगवाना, ठीक है ना, जो ज़रूरत का सामान है। चले भाई, तो पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है। तो पढ़ना शुरू करते हैं और समझना शुरू करते हैं। चले भाई आ जाए।
तो इस तरह से स्ट्रक्चर को हम जो है वो लास्ट में देखेंगे कि क्या क्या इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करता है, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें India contribute the world trade less than the one percent, two thousand sixteen seventeen के अंदर वन परसेंट से भी कम हम international trade में पार्टिसिपेशन है हमारा, ठीक है ना, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, सामान को भेजने और सामान को मंगवाने में। The changing pattern in India international trade nineteen fifty fifty one तक हमारा एक्सटर्नल ट्रेड जो था वो बारह सौ चौदह करोड़ का है ना, one two one four crore का था। और सिक्सटीन, अगर हम बात करें टू थाउजेंड सिक्सटीन सेवनटीन की तो ये बढ़ के double four two nine seven six two crore हो गया। लगातार हमारा international trade बढ़ता जा रहा है। इसके पीछे रीजन क्या है? The better performance by the manufacturing sector. अब भारत के अंदर जो है वो बहुत सारे, अगर हम बातचीत करें तो बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग हब बन चुका है भारत। आज अगर हम भारत की बात करें तो बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बन चुका है। हम एप्पल की बात करते हैं, हम सैमसंग की बात करते हैं, हम एलजी की बात करते हैं, हम बात करते हैं आपके इंटरनेशनल बीएमडब्ल्यू की बात करते हैं, रेंज रोवर्स की बात करते हैं। बड़ी बड़ी कंपनीज जो है यहाँ पर आकर के और जो है वो मैन्युफैक्चरिंग जो है यूनिट्स को लगा रही है, क्योंकि भारत के अंदर रिसोर्सेज के कारण और भारत की और इंडियन गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के कारण यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेड जो है वो डेवलप हो रहा है। भाई चीज़ें कब बिकेंगी, कब एक्सपोर्ट होंगी, ठीक है ना, कब इंपोर्ट होंगी, कब एक्सपोर्ट होंगी, जब यहाँ पर उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर कब बनेगा? जब गवर्नमेंट मोटिवेटेड होगी, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन होगा, कम्युनिकेशन होगा, रॉ मटेरियल होगा, रिसोर्सेज होंगे, ट्रेड स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्सेज होंगे, सस्ता पड़ेगा लोगों को यहाँ मैन्युफैक्चर करना, तब जाकर के बहुत सारे इंटरनेशनल जो बिजनेस है, कंपनीज हैं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है, वो यहाँ आके लगेंगे और जो कि लगातार लग रही है, ठीक है ना। अब इंडिया की डिमांड बढ़ रही है, ठीक है ना, और बहुत सारे दुनिया भर के देश यहाँ पर एस ई जेड में अपनी फैक्ट्रीज खोल रहे हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में, ठीक है। तो the better performance by the manufacturing sector, first the liberal policy for the government. सबसे पहले एलपीजी से शुरुआत हुई, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। मनमोहन सिंह जी वित्त मंत्री थे, एंड then Narasimha Rao थे। Then उसके बाद में 2014 के अंदर then this NDA government जब आई तो इन्होंने और ज़्यादा इसको जो है वो मोटिवेट किया। The diversification of the market, है ना, मार्केट की जो डिमांड थी उसके अनुसार मैन्युफैक्चर हुई चीज़ें, मार्केट की डिमांड के अकॉर्डिंग हम बदले तो मार्केट की डिमांड के अकॉर्डिंग हम बदले तो हमने सप्लाई भी कर सके, सप्लाई कर सके तो पैसे कमा सके। तो तीन इंपॉर्टेंट है, the better performance by the manufacturing sector, liberal policies, policies बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर गवर्नमेंट अच्छी पॉलिसीज़ नहीं बनाएगी, फ्रूटफुल पॉलिसीज़ नहीं बनाएगी, जो कि बिजनेसमैन को, जो कि मैन्युफैक्चरर्स को एक अच्छा ग्राउंड दे सके बिजनेस को बढ़ाने के लिए, तभी बिजनेस बढ़ सकता है। अगर वो पॉलिसी अच्छी नहीं होंगी, ठीक है ना, तो फिर नुकसान होगा, ठीक है। और साथ में डाइवर्सिटी मार्केट, मार्केट जिस स्पीड से बदल रहा है, four G, three G, five G, mobile manufacturing, A I, ठीक है ना, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स, ठीक है ना। जैसा भारत जो है वो ग्लोबल मार्केट में हथियार का भी सप्लायर हो गया। पहले हम सिर्फ इंपोर्ट करते थे हथियार, अब हम एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं वेपन्स को, है ना, अजरबैजान को देते हैं, फिलीपींस को देते हैं, ठीक है ना। कई सारे देश जो हैं, जॉर्जिया वगैरह, हमसे जो है वो हथियार अब जो है वो खरीद रहे हैं, ठीक है।
The import value more than the export value, so trade deficit है ना। हमारी जो एक्सपोर्ट वैल्यू है, हमारी जो इंपोर्ट वैल्यू है एक्सपोर्ट वैल्यू से ज़्यादा है। आपको पता ही है बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, जब एक्सपोर्ट्स हम कम करते हैं और इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं तो अनफेवरेबल होता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट नेगेटिव हो जाता है। ऐसा हमने जब फर्स्ट बुक का international trade पढ़ा था तो हमने समझा था, कोई भी देश जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगा, जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगा वो देश की इकोनॉमी उतनी ही राइज करेगी, उसका international trade उतना ही राइज करेगा और बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो हमेशा प्रॉफिट में रहेगा, डेफिसिट में रहेगा। लेकिन अगर कोई कंट्री बहुत सारा सामान मंगवा रहा है, इंपोर्ट कर रहा है, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट नेगेटिव रहेगा और हमेशा ट्रेड डेफिसिट बना रहेगा। ठीक है, ओके, चलें भाई। तो ये international trade के बारे में जो एक मैप दे रखा है, हम यूनाइटेड स्टेट्स के साथ में Belgium, European countries, Australia, Middle East के साथ में कितना बिजनेस करते हैं, इन सब फैक्ट्स को याद नहीं करना, एक, एक मैप है समझाने के लिए किस तरह से इंडिया जो है वो international trade कर रहा है, है ना। They have been the change the India international trade from the 2050, 51, 2016, 17, ये कंपैरिजन है, इतना था अब बढ़ करके इतना हो गया। There has been the change the nature of the Indian foreign trade at present the both import and export has the increased. हम इंपोर्ट भी कर रहे हैं और हम एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। पहले हम केवल इंपोर्ट करते थे, केवल बाहर से सामान मंगवाते थे, इवन दाल और चावल ही मंगवाते थे। लेकिन फिर ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, फिर नई पॉलिसीज आई, तो धीरे धीरे इंडिया का मार्केट जो है वो बनने लगा और आज जो हम एक मजबूत, एक बिजनेसमैन के तौर पर भी दुनिया में देखे जाते हैं। ठीक है, तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों इंक्रीज हुए हैं। This is the import price is higher, लेकिन इंपोर्ट अभी भी हमारे ज़्यादा हैं। अभी हम पेट्रोलियम जो कि एक एनर्जी के लिए एक बेसिक नीड है, है ना, हम पेट्रोलियम और मैन्युफैक्चरिंग गुड्स, बड़ी मशीनरीज अभी भी हम विदेशों से मंगवा रहे हैं। सोना अभी भी हम विदेशों से मंगवा रहे हैं, जिससे हमारी बहुत सारी जो फॉरेन एक्सचेंज और फॉरेक्स है, रिजर्व्स हैं, वो भी बहुत सारा उसमें खर्च होता है, खास करके petrol, diesel, petrol and natural gases. तो अभी भी इंपोर्ट जो है वो हमारे हायर है। ठीक है, okay, the highest import is petroleum और unrefined products and export like crude oil, ठीक है ना, एंड गोल्ड, ठीक है ना, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स के लिए, मशीनरीज के लिए, इक्विपमेंट्स, ठीक है ना। एक्सपोर्ट्स हम करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग गुड्स एक्सपोर्ट्स करते हैं, फ्लोरिकल्चर, सब्जियां, फूल वगैरह करते हैं, फ्रेश फ्रूट्स करते हैं, शुगर करते हैं, मरीन प्रोडक्ट्स, मछलियाँ वगैरह करते हैं, स्पाइसेस हम लोग यहाँ से जो है, कॉटन जो है हम यहाँ से जो है एक्सपोर्ट्स करते हैं। तो ये तो हम इंपोर्ट करते हैं, बाहर से मंगवाते हैं और ये बाहर के देशों में हम बेचते हैं। ठीक है, चलें भाई, simple. The changing pattern of the composition of the Indian export, ठीक है ना, क्या क्या चेंजेस हुए हैं हमारे एक्सपोर्ट मटेरियल में 1951 से लेकर के 1617 तक, जो कि आपके एनसीईआरटी में दे रखा है, आप इसको 2022, 23, 24 तक मान सकते हैं। 8-10 सालों में एक्सपोर्ट्स में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आते हैं, 1% 2% के आसपास चेंज आते हैं। साथ में ही कंज्यूमर गुड्स के अंदर 3-4 आइटम और ऐड हो जाते हैं, बाकी बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंजेस नहीं आते हैं। ठीक है, The share of the agriculture and the allied the uh, product coffee, tea, pulses, spices has the declined. Thus the international competition. ठीक है, the share of the petroleum and the crude products have the increased. Rise the petroleum price, increase the Indian refining capacity. The share uh, share of the ore minerals and manufactured goods have the largely remained the constant over the years. ठीक है, the increase the registered in the flori product, fresh fruits, marine products, ठीक है ना, एंड शुगर, इन सब के एक्सपोर्ट्स बढ़े हैं लगातार, ठीक है ना। The increase the registered floriculture and manufacturing sector alone the amount is 73.6, India total value export is 2016-17। और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है, ठीक है ना, वो 16-17 में 73.6 हो गया। हम बहुत कुछ बना करके अब भेज रहे हैं, ठीक है ना। बहुत सारे सेल्स के अंदर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में बहुत सारी विदेशी फैक्ट्रीज यहाँ खुली हुई है जो अपना माल बना करके बाहर भेज रही है और हमें यहाँ पे बहुत सारा जॉब प्रोवाइड करवा रही है। Okay, the engineering goods have the shown the significant growth. The textile sector could not achieve much in spite of the liberal measures taken by the government, है ना। हमारा जो टेक्सटाइल सेक्टर है, कपड़ा उद्योग जो है, अभी बांग्लादेश में जो कुछ हो रहा है उससे लोग कह रहे हैं कि भारत को फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है ना। जो हमारी जो कानपुर के अंदर या जयपुर में, अहमदाबाद के अंदर, कोयम्बटूर में जो कपड़ा टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, लुधियाना में, उसको बहुत फ़ायदा होगा। ये बांग्लादेश के पास बहुत सारे ऑर्डर थे और अगर वहाँ पर वो देखो, सीधी सी बात है बच्चों, अगर पॉलिटिकल टर्मोइल होगा, ठीक है ना, अगर पॉलिटिकल क्रांति करना आसान है, है ना, क्रांति का झंडा खड़ा कर दो, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है ना, लेकिन उसके नुकसान उसके फ़ायदों से बढ़कर है। एक बहुत बड़ा क्रांति आपके देश को बहुत पीछे उठा के ले जाएगी। आपसे सूझबूझ से अगर आप काम करेंगे एक, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ में, ठीक है ना, तो चीज़ें अच्छी होंगी, जैसे हमारे इंडिया के अंदर है, ठीक है। तो अब टेक्सटाइल सेक्टर के लिए जयपुर, लुधियाना, अहमदाबाद, सूरत, कोयम्बटूर तैयार बैठा है ऑर्डर्स लेने के लिए, और ऑर्डर मिलना चालू भी हो गया, ठीक है ना, ऑर्डर्स मिलना, क्योंकि कोई भी बिजनेसमैन जो है वो स्टेबिलिटी चाहता है, वो डिमांड और सप्लाई दोनों की चेंज को मेंटेन करना चाहता है। और जिस कंट्री में शांति होगी, जो कंट्री आगे बढ़ना चाहती है वो युद्ध की तरफ नहीं जाएगी, फोकट की क्रांति नहीं करेगी, ठीक है ना, ज़बरदस्ती की। आजकल जो दुनिया भर में क्रांति हो रही है वो क्रांति जो है वो फैब्रिकेटेड है, ठीक है ना, पैसा देखो फेंको और तमाशा देखो। तो फैब्रिकेटेड जो रेवोल्यूशनरीज होती हैं, उससे रेवोल्यूशंस होती हैं, उससे देश को नुकसान ही होता है। हाँ, यूथ के गुब्बार को शांत करने का तरीका ठीक है, लेकिन अगर आप उस बिल्डिंग को ही तोड़ दोगे तो फिर कहाँ कुछ बन पाएगा, है ना, ठीक है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि शांति बहुत ज़रूरी है और इंडिया में वो है। तो लगातार अब टेक्सटाइल में भी धीरे हो सकता है कि आने वाले कुछ दिनों में हम इस लाइन को अलग से पढ़ें कि टेक्सटाइल सेक्टर भी आगे बढ़ रहा है। Gems and jewellery contribute the larger share. यहाँ की जेम्स एंड ज्वेलरी पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। सूरत, जयपुर जैसे बहुत बड़े सेंटर्स हैं, ठीक है ना, और जेम्स एंड ज्वेलरी में इंडिया बहुत आगे है, ठीक है। जेम्स मतलब पत्थर, आपके पुखराज उखराज होते हैं ना, ये पहन रखे हैं ये सब, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। The changing pattern in the import, import मतलब सामान, एक्सपोर्ट सामान भेजना, हम coffee, tea, manufacturing goods, textile, ठीक है, रॉ मटेरियल, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ें एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इंपोर्ट क्या क्या कर रहे हैं, क्या क्या मंगवा रहे हैं, ठीक है। The during 1950 and 60 the major item import are the food grain, capital goods, machinery and equipments, है ना, ये सब मंगवाते थे हम, सब कुछ एक तरह से सब कुछ ही बाहर से मंगवाते थे, ठीक है, okay. After the 1970 import of the food grain discontinued. 1970 के आते आते ग्रीन रेवोल्यूशन हो गया। ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में हम सरप्लस प्रोडक्शन करने लगे ग्रेन्स का। हम चावल की बात कर लें, हम लोग गेहूँ वीट की बात कर लें, बारले की बात कर लें, पल्सेस की बात कर लें, और हम इंपोर्टर से एक्सपोर्टर हो गए। अब हम गेहूं और चावल पूरी दुनिया को बेचते हैं, ठीक है ना, इतने बढ़ गए हम, है ना, इज अ ग्रीन रेवोल्यूशन, है ना। The major imports machine and the equipments specially steel, edible oil and chemicals, ठीक है ना। The step rise import of the petroleum product in rising the industrialisation, second the better standard of the living, the price rise in international market, है ना। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की डिमांड बहुत इंडिया में बढ़ गई, सबसे इंपॉर्टेंट बात इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ा, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज बढ़ी, तो पेट्रोलियम, डीजल, पेट्रोल और एलपीजी की जरूरत पड़ेगी। बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ी, लोगों ने बाइक्स खरीदी, कार्स खरीदी, ठीक है ना, जनरेटर्स खरीदे, है ना, ठीक है ना। और price rise in international market, petroleum का जो प्राइस है वो इंटरनेशनल मार्केट पर डिपेंड करता है, हमारे हाथ में नहीं है वो। तो अगर 110 पर यूनिट बैरल हो गया डॉलर, तो डॉलर में प्राइस काउंट होता है और हमें भी पेमेंट डॉलर में करनी होती है। हाँ, आज करंट सिनेरियो के अंदर अगर हम बात कर लें तो चाइना, अगर बात करें तो रशिया, सॉरी रशिया एंड जो ईरान है वो हमसे रुपए में पेमेंट लेता है, बाकी जितनी भी कंट्रीज हमसे डॉलर में पेमेंट चार्ज करती है। तो इंटरनेशनल के हिसाब से होता है तो हमें बहुत महंगा पड़ता है, ठीक है ना, एक्सचेंज ऑफ डॉलर, ओके। ये ऑब्जेक्टिव इंपोर्ट्स के speeding the industrialisation, meeting the domestic demand, overcoming the natural disaster, improving the standard of the living, the ensure the national defence. तो objective of the import trade कि ये ये ऑब्जेक्टिव्स हैं, है ना। तो स्पीडिंग अप द इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है ना। अगर आपको जो है वो अपने एक्सपोर्ट्स बढ़ाना है, ठीक है ना, ओके, और इंपोर्ट्स कम करना है, तो आपको ये सब जो है वो करने पड़ेंगे, ठीक है ना। ये सब करेंगे तो धीरे धीरे जो है आपके, आप किसी और देश में अपना सामान भेज पाओगे, ठीक है ना, ठीक है। चलें भाई, The import of the capital goods maintain a steady increase, electric machinery, transport equipment, manufacturers, metals and machine tools. The other major items India import the pearl, semi-precious stone, gold, silver, uh, metal ferrous ores, metal scrap, non-ferrous metal, electric goods. ये सब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इंपोर्ट करते हैं, कम मात्रा में कर रहे हैं लेकिन कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम इंपोर्ट जो है और मैन्युफैक्चरिंग जो बड़ी मशीनरीज होती हैं, जो हाई हैंड मशीनरीज होती हैं, उनका हम करते हैं, ठीक है ना। चलें भाई, अब डायरेक्शन ऑफ द ट्रेड क्या है, है ना। अगर 1950 से लेकर 60 70 तक का रेशो देखें तो हम सामान मंगवाते थे, लेकिन 1970s के बाद में हमने पहले फूड ग्रेन्स मंगाना बंद किए, ठीक है ना। तो डायरेक्शन ऑफ ट्रेड जो थी, पहले अगर पूरी वर्ल्ड को देखें और इंडिया को देखें तो इंडिया जो था उल्टा था। क्या था काम? सब सामान आ रहा है पूरी दुनिया से इंडिया में। डायरेक्शन ऑफ ट्रेड क्या थी? Europe, rest of the Asia, India को छोड़ करके, और अमेरिका इंडिया को इंपोर्ट कर रहे हैं, फूड ग्रेन्स इंपोर्टेड कर रहे हैं, कपड़े तक इंपोर्ट कर रहे हैं, दवाइयाँ इंपोर्ट, सब कुछ भेज रहे हैं। लेकिन 1970 के एरा के बाद में उल्टा हो गया, हम बहुत सारे सामान पूरी दुनिया भर को बेचने लगे और अब तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया, है ना। इसको कहते हैं डायरेक्शन ऑफ ट्रेड, ठीक है ना। The India has the trade revolution with the most of country hand the trading blocks, ठीक है ना। The aims to the double its share the international trade in next 5 years measure taken. The import liberalization, reduction of the import duties, declaration, change from the process of the product patent, इन सब में हमने चेंज किया है, ठीक है ना। क्या क्या चेंज किया है? इंपोर्टेंट इंपोर्ट लिबरलाइजेशन, ठीक है ना, ठीक है। तो इंपोर्ट लिबरलाइजेशन हुआ है, कई सारे देशों के अंदर आपस में कई सारे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुए हैं, एफटीए हुए हैं, जिससे एक दूसरे देश में सामान भेजना आसान हो गया है। Reducing the import duties, import duties कम की गई है, है ना। डी लाइसेंसिंग की गई है, पहले लाइसेंस राज चलता था, हर चीज़ के लाइसेंस जरूरत पड़ता था, अब लाइसेंस कई सारे सेक्टर्स में लाइसेंस खत्म कर दिया। Change from the process to product patent, patent की वजह से कई सारे देशों में सामान नहीं बिक पाता था, लेकिन अब उसमें बदलाव आया है, तो कई सारे देशों में बहुत सारे सामान जो है वो बिकने लगे हैं, है ना, ठीक है, उनकी डिमांड हुई है। The most of the trade by the sea and air route, बहुत सारा जो ट्रेड है वो सी और एयर रूट से हो रहा है। खासकर सबसे ज़्यादा ट्रेड जो है वो सी रूट से हो रहा है। सबसे ज़्यादा ट्रेड किससे हो रहा है? वो सी रूट से हो रहा है। The small portion of trade land route Nepal, Bhutan and Bangladesh. Bharat की अगर हम बातचीत कर लें यहाँ पे, ठीक है ना, भारत की अगर हम बातचीत करें तो भारत के पास ईस्ट और वेस्ट कोस्ट पे दोनों पर बहुत सारे पोर्ट्स हैं, और पोर्ट्स को gateway of the international trade कहते हैं। और बल्क के अंदर मटेरियल भेजने के लिए, सामान के या इंपोर्ट करने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए पोर्ट्स की जरूरत पड़ती है। साथ में हमारे सी रूट्स भी बहुत मजबूत है, लेकिन लैंड रूट के थ्रू नेपाल के अंदर, बांग्लादेश के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, भूटान के अंदर हम सामान भेजते हैं, ठीक है ना, और मंगवाते भी हैं, ठीक है ना। इंडिया की बात करें तो इंडिया में 12 मेजर पोर्ट है, जो कि इंडिया 71% बिजनेस हैंडल करते हैं, क्योंकि पोर्ट ही गेटवे ऑफ द बिजनेस है, ठीक है ना। और सबके सब सेंट्रल गवर्नमेंट में आते हैं। 185 माइनर पोर्ट स्टेट गवर्नमेंट, जो बड़े मेजर पोर्ट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आते हैं दिल्ली के अंतर्गत, और 185 जो माइनर पोर्ट है वो अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट, गुजरात में पोर्ट तो गुजरात गवर्नमेंट, महाराष्ट्र में तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट, गोवा है तो गोवा गवर्नमेंट, माइनर पोर्ट छोटे पोर्ट्स, चेन्नई तो चेन्नई गवर्नमेंट, मद्रास तो मद्रास, वेस्ट बंगाल तो मद्रास, मद्रास तो वेस्ट तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल तो वेस्ट बंगाल के जो माइनर पोर्ट है। और मेजर पोर्ट जितने भी हैं, मेजर पोर्ट की बात कर लें, Mundra, Kandla, Jawaharlal Nehru port, Mumbai port, Marmagao port, Mangalore port, Kochi port, चेन्नई पोर्ट, तूतीकोरिन की बात कर लें, पारादीप पोर्ट, विशाखापत्तनम पोर्ट, है ना, ये सब बड़े पोर्ट जितने भी हैं ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, ठीक है। The west coast has the more sea port. West coast का मतलब क्या है, जो कि अरेबियन सी के साथ जो कोस्ट लाइन है, ठीक है ना, उसके जो पोर्ट लगे हुए हैं उन्हें वेस्ट कोस्ट पोर्ट कहते हैं। और जो बे ऑफ बंगाल वो ईस्ट ऑफ कोस्ट कहते हैं। और भारतीय कोस्ट लाइन भी बहुत लंबी है, भारत तीन ओर से सी से घिरा हुआ है, Arabian sea, bay of Bengal और इंडियन ओशन। तो लगभग जो है कोस्ट लाइन हमारी सेवन वन और अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप भी है। तो हमारे पास बहुत ही फेवरेबल कंडीशंस हैं, ठीक है ना, इंटरनेशनल एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करने के लिए, ठीक है, तो हमारे पास बहुत सारे पोर्ट्स हैं, ठीक है, हम और हम लैंडलॉक्ड कंट्री नहीं है, ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। स्नैच द टू पोर्ट्स, ठीक है ना, partition snatch the two ports. तो मेजर जो सी पोर्ट्स इन इंडिया है उसके बारे में बात कर रहे हैं। हमारे दो इंपॉर्टेंट पोर्ट जो हैं वो पार्टीशन से हम चले गए थे, कराची पोर्ट और चटगांव पोर्ट, जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो मेजर सी पोर्ट्स हैं। इससे पहले आप क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, आप ऐप को डाउनलोड करेंगे और डिस्क्रिप्शन में मेरी प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है, उसमें जाके आप पढ़ेंगे। वन शॉट्स में थ्योरीज भी हैं और साथ में बहुत सारे क्वेश्चंस भी हैं। और अगर आपको वन शॉट्स के नोट्स चाहिए तो आप CUET Adda247 के टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है ना। साथ में मुझसे जुड़ने के लिए आप जो है वो मेरी ईमेल आईडी है Yash W A R D H A N Yashwardhan dot S I N G H Singh at the rate Adda twenty four seven dot com. ये ईमेल आईडी है, है ना। ये क्या है, ये ईमेल आईडी है Yashwardhan dot Singh at the rate Adda twenty four seven dot com. आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट है ऐप डाउनलोड करना। ऐप डाउनलोड कैसे करेंगे, आप Google Play Store, app store पर जाएँ या गूगल पर जाएँ, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन लिखें डायरेक्ट। क्या लिखेंगे, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन लिखेंगे, ठीक है। साथ ही डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है आपका, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह का यूजर इंटरफेस खुलेगा। ऑल कोर्सेज पे जाएंगे आप, ऑल कोर्स में आके आपकी यूजी पीजी एंट्रेंस पे जाएंगे, फिर आप सी यू टी यू जी पे जाएंगे, सी यू टी महापैक पे जाएंगे। महापैक पे जाने के बाद में आप व्यू ऑल कर लेंगे, उसके बाद आप C U T Mahapack with the books, है ना, आर्ट डोमिन पे जाएंगे आप, ठीक है, और बाय now पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है ना, और आप कोड लगाएंगे वाई सर जी ट्वेंटी, एंटर कर देंगे, ठीक है। क्या कर देंगे, वाई सर जी ट्वेंटी, क्या कर देंगे, एंटर, एंटर कर देंगे। तो जैसे ही आप कोड को एंटर करेंगे यहाँ पर, ठीक है ना, जैसे आप कोड को एंटर करेंगे आपको जो है क्या कोड लगाना है आपको, वाई कोड आपको जो है वो लगाना है वाई सर जी ट्वेंटी, ये कोड आपको अप्लाई करना है और आपको लगभग तीन हज़ार से ज़्यादा का डिस्काउंट मिल जाएगा, फोर्टी नाइन थ्री नाइन। क्या कुछ मिलने वाला है इसमें आपको? ट्वेल्थ की तैयारी के साथ साथ plus C U E T, C U E T में आपको G T plus language plus चार डोमेन ये मिलने वाला है। महापैक लेने का फ़ायदा ये होता है कि रिवीजन बैच जब आएगा वो भी आपको इसमें फ्री मिलेगा, प्रैक्टिस पेपर बैच आएगा वो भी आपको फ्री मिलेगा, अनलिमिटेड टेस्ट मिलेंगे, बुक्स आपको मिलेंगी, अनलिमिटेड आपको टेस्ट पेपर मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, साथ में मेंटरशिप मिलेगी आपको टॉपर्स की और हमारी। साथ के अंदर ही आपको जो है इस बैच का फ़ायदा है कि जितने भी बैचेज आएंगे और एग्जाम तक रहेंगे, ट्वेल्थ का भी रिवीजन होगा, सी यू ई टी में भी रिवीजन क्लास होंगी, प्रैक्टिस पेपर बैच होंगे, वो सब अनलिमिटेड है, सब में एंट्री मिल जाएगी आपको। डेली प्रैक्टिस जो डेली क्लासेस होंगी किस बेस पे होंगी, daily live plus recorded class होंगी। जो बच्चे लाइव देख सकते हैं लाइव देखें, और जो रिकॉर्डेड देख सकते हैं वो रिकॉर्डेड देख लें बाद में, लाइव क्लासेस रिकॉर्डेड फॉर्म में होंगी। दूसरा आपको डेली डी पी पीज मिल जाएंगी। तीसरा डाउट सेशंस होंगे वीकली। चौथा रिवीजन बैच आपको इसके अंदर फ्री मिलेगा, ठीक है ना, plus paper practice batch free मिलेगा। चौथा मेंटरशिप आपको मिलेगी, अनलिमिटेड आपको जो है वो, अ, ऑल बैचेस मिलेंगे सी यू टी के, साथ में अनलिमिटेड टेस्ट पेपर मिलेंगे, बुक्स आपको मिलेगी, मेंटरशिप आपको मिल जाएंगी। और मेरी email ID Y A S H Yash W A R D H A N Yashwardhan dot S I N G S Singh at the rate Adda twenty four seven dot com, ये मेरी ईमेल आईडी है, आप इस पर ईमेल कर सकते हैं। बाद में नंबर एक्सचेंज होगा तो अपन ग्रुप बना करके सभी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। तो आज ही जो है वो अपना बैच बुक करें, ज़रूरी है। वाई सर जी ट्वेंटी कोड को याद रखें, एक छोटी सी कोशिश सफल होने के लिए। चलें तो इ-, इंडिया के इंपॉर्टेंट पोर्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। चलें भाई, तो port gateway, the, the sea port are the collection centre of the commodities from the hinterland further shipment to the foreign destination. अगर आपको कोई सामान हिंटरलैंड तक पहुंचाना है, मान लो कि यहाँ पर कुछ बनता है छत्तीसगढ़ में और उसको भेजना है अमेरिका, तो यहाँ पहुँचेगा हिंटरलैंड से और यहाँ जहाज़ के थ्रू पहुँच जाएगा अमेरिका। अमेरिका से कोई सामान पहुँचना है असम, तो वहाँ असम पहुँच जाएगा, ठीक है, सिंपल है, ठीक है। The port are the receiving point foreign goods and the consignment coming to the India and distribution then into the interior part of the country. अपने भारत से जो बना हुआ माल इन पोर्ट्स पे आएगा और पूरे विदेश में जाएगा, और विदेशों से बना हुआ माल इन पोर्ट्स पे आएगा और पूरे भारत में जाएगा, जिसकी जहाँ जैसी जरूरत है, in simple manner. Favourable condition of the develop the international trade क्या क्या है? The India surrounding by the three side of the its a long coast line, है ना, थ्री साइड्स, तीन तरफ से समुद्र घिरा है। किससे घिरा है अगर हम बात कर लें, तो तीन ओर से जो है वो समुद्र से घिरा है, Arabian Sea, Bay of Bengal और इंडियन ओशन। और अपनी जो कोस्ट लाइन है seven five one seven kilometre है। साथ में ही अगर हम बात करें, इसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप शामिल, लक्षद्वीप अरेबियन सी में और अंडमान निकोबार आइलैंड जो है वो बे ऑफ बंगाल में है। इसमें हमारे पास बहुत सारे नेचुरल पोर्ट्स हैं और बहुत सारे आर्टिफिशियल पोर्ट्स भी हैं। तो चाहे वेस्ट वर्ल्ड को कवर करना हो तब भी हमारे पास पोर्ट है, ईस्ट वर्ल्ड को कवर करना हो तो भी हमारे पास पोर्ट है। मतलब दुनिया में चारों तरफ जाने के लिए हमारे पास पोर्ट है जो कि हमारे लिए बहुत फेवरेबल है, ठीक है ना। Water transport provide the cheap trans, transport and trade, ये आपको पता ही है, सबसे सस्ता है, ठीक है ना, क्योंकि फ्रिक्शन नहीं है। The India has a several well developed sea ports along the coast line, along the coast line, um, uh, 12 major and 185 uh, minor ports. The major ports are the operated by the central government of India and minor port operated by the state government of India, ठीक है। The major good import item the petroleum, fertilizer, pearls, gems, gold and silver, electric item यहाँ से जाते हैं और आते हैं, ठीक है ना। ये पेट्रोलियम वगैरह, फर्टिलाइजर्स वगैरह, ठीक है ना। And sea port gateway the international trade of the India. Long coast line, flat bottom और surround by the sea and three sides, ये हमारे लिए फेवरेबल है। फ्लैट बॉटम मतलब क्या है, गहने हैं समुद्र, ठीक है ना। तो छोटे जहाज जो है नहीं, बड़े जहाज भी आ सकते हैं। तो 12 मेजर है और 200 माइनर है। नई बुक के अंदर 185 से संख्या बढ़ा करके 200 कर दी है। जो आपकी नई बुक है ना उसमें 200 लिखा हुआ है नंबर, तो मैंने दोनों शामिल कर लिया, 185 भी शामिल कर लिया, 200 भी शामिल कर लिया। नई बुक में 200 है, ठीक है, तो चिंता की बात नहीं है। The Karachi port Pakistan compensate the Kandla port. Bharat के जब टुकड़े हुए है ना, तो यहाँ पर था कराची पोर्ट, तो हमने यहाँ पे कांडला पोर्ट बना लिया कराची पोर्ट की जगह। ये का, कराची पोर्ट है पाकिस्तान में, कांडला पोर्ट बन गया। तो इसको, इसका जो नुकसान हुआ पाकिस्तान जाने का, उसको हमने कांडला पोर्ट से कंपनसेट कर लिया। और चिटगांव पोर्ट जो था वो बांग्लादेश में है, ठीक है, चिटगांव पोर्ट, उसको हमने कंपनसेट कर लिया डायमंड हार्बर कलकत्ता से, ठीक है ना। जो नुकसान हुआ हमारा पार्टीशन के बाद में, फिर हमने यहाँ पे दो उन्हीं के पैरेलल दो नए पोर्ट बना के हमने मामला कंपनसेट कर लिया। मेजर पोर्ट की बात हम कर रहे हैं, कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले अगर हम बात कर लेंगे तो वेस्ट कोस्ट वाले पोर्ट और ईस्ट कोस्ट वाले पोर्ट, वेस्ट कोस्ट वाले और ईस्ट कोस्ट वाले पोर्ट्स के बारे में बात करेंगे। यहाँ हम मेजर पोर्ट्स के बारे में बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो गेटवे ऑफ international trade है, जितना भी बल्क ऑफ द इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट होता है, चाहे वो कोई भी सामान हो, उसके अंदर सी रूट बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसा कि हमने फर्स्ट बुक में भी पढ़ रखा है, ठीक है ना। सी पोर्ट्स क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चीप पड़ते हैं, पहली बात। दूसरी बात कि बल्क, मिलियन ऑफ बल्क, हज़ारों टन, लाखों टन के अंदर सामान ले जा सकता है, ठीक है ना। जितना ज़्यादा क्वांटिटी होगी उतना ही नुकसान फिर कम होगा, ठीक है ना, क्योंकि सस्ते में सामान दूर तक पहुंच जाएगा और तभी तो डिमांड पूरी होगी, है ना। दो दो किलो चीनी आएगी तो डिमांड पूरी थोड़ी ना होगी, है ना, ठीक है ना। आज आपके पास एक लीटर तेल आया है, एक लीटर पेट्रोल आया ईरान से, एक लीटर से तो बाइक भी नहीं चल सकती ढंग से, ठीक है ना। तो जो लाखों टन तेल है वो इन जहाज़ों के थ्रू ही आ सकता है, ठीक है ना। ओके, चलिए, तो मेजर सी पोर्ट जो है उन पर रेड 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 लिखा हुआ है और जो, जो स्काई ब्लू कलर जो है वो माइनर सी पोर्ट्स है, ठीक है। तो वेस्ट कोस्ट यानी अरेबियन सी के साथ में सी पोर्ट है, वेस्ट कोस्ट पे बहुत सारे सी पोर्ट जो है वो नेचुरल सी पोर्ट्स है, ठीक है ना। और ईस्ट कोस्ट पे जो बहुत सारे जो बे ऑफ बंगाल के साथ सी पोर्ट्स है वो सी पोर्ट जो है वो आर्टिफिशियल सी पोर्ट्स है मेजर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोस्ट लाइन बहुत कटी फटी है, इस वजह से मेजर जो है सी पोर्ट्स जो हैं वो नेचुरल सी पोर्ट्स हैं। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कांडला पोर्ट की बात कर लेते हैं, मुंद्रा पोर्ट की बात कर लेते हैं। कांडला और मुंद्रा जो है मेजर पोर्ट्स, मेजर पोर्ट्स के बारे में बात करेंगे। वेरावल है, भावनगर है, भरूच है, सूरत है, ये सब माइनर पोर्ट है। साथ में जवाहरलाल नेहरू नावा शेवा पोर्ट के बारे में बात कर लें तो मेजर पोर्ट है। साथ में बात कर लेते हैं मरमागांव मेजर पोर्ट है, मैंगलोर मेजर पोर्ट है, ठीक है ना, कोची मेजर पोर्ट है, ठीक है, Kochi is the major port, ठीक है ना। तूतीकोरिन की बात अगर हम कर लें is a major port, Chennai is a major port, Visakhapatnam is major port, Paradip is major port and Haldia is a major port. ये सब के सब मेजर पोर्ट्स हैं। Haldia in West Bengal, Paradip in Orissa, Visakhapatnam port जो है वो आ, आपके आंध्र प्रदेश के अंदर, चेन्नई पोर्ट की अगर हम बात कर लें और साथ में बात करें तूतीकोरिन पोर्ट तो वेस्ट बंगाल, कोची पोर्ट की अगर हम बात कर लें मेजर पोर्ट है, कोचिन पोर्ट की बात करें तो केरला, मरमा गांव की बात कर लें तो करना मैंगलोर की बात कर लें कर्नाटका, मरमा गांव गोवा में, नावा शेवा या मुंबई पोर्ट जो है न्यू मुंबई पोर्ट वो आपके महाराष्ट्र के अंदर है। और अगर हम बात करें कांडला और मुंद्रा पोर्ट की तो गुजरात के अंदर है, ठीक है। तो ये वेस्ट वाले पोर्ट है अरेबियन सी के साथ में और ये ईस्ट वाले पोर्ट है, ठीक है ना, बे ऑफ बंगाल के साथ में इन सिंपल मैनर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कांडला पोर्ट की इन सिंपल मैनर, ठीक है ना। और पोर्ट आपको पता ही है International Trade के सबसे ज़्यादा ट्रेड यहीं से होता है, ठीक है ना। तो अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी, कांडला पोर्ट की बात कर लेते हैं जो कि कहाँ है, ठीक है ना। तो कांडला पोर्ट की गुजरात के अंदर the reduce the pressure at the Mumbai port, Mumbai port का प्रेशर इसने कम कर दिया। कैसे कम कर दिया तो मैं आपको समझा देता हूँ, बहुत ही सिंपल है। ये, ये यहाँ पर कांडला पोर्ट है, यहाँ मुंबई पोर्ट है। तो पहले बहुत बड़ा वेस्ट कोस्ट का सबसे बड़ा पोर्ट मुंबई पोर्ट हुआ करता, मुंबई पोर्ट और कोची पोर्ट। लेकिन कांडला पोर्ट बनने की वजह से पूरे नॉर्थ इंडिया का जो बिजनेस है, ठीक है ना, नॉर्थ वेस्ट इंडिया का, वो इस कांडला पोर्ट से ऑपरेट होने लगा, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों, ठीक है। और इसी पोर्ट को हमने जो है फ्रेट कॉरिडोर से भी जोड़ दिया, रेलवे के थ्रू भी जोड़ दिया, भारतमाला के थ्रू भी जोड़ दिया, सिक्स लेन एट लेन हाईवे से भी जोड़ दिया, साथ में ही डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर से भी कनेक्ट कर दिया, जिससे कि ट्रांसपोर्टेशन जो है फ्रेट और गुड्स का वो बहुत तेज़ी से हो सके, ठीक है। Design to receive the petroleum and petroleum products the offshore terminal at the Vadinar and reduce the pressure, ठीक है ना। कोलकाता पोर्ट की बात कर लेते हैं जो कि वेस्ट बंगाल की तरफ है, ठीक है ना, located on the Hooghly river, ठीक है ना, हुगली रिवर पे, ये समुद्र में नहीं है, हुगली रिवर पे। हुगली रिवर जो है वो गंगा की डिस्ट्रीब्यूटरी है, ठीक है। Okay, the problem with the silt accumulation, क्योंकि नदी है तो सिल्ट इकट्ठी होती है, कादा इकट्ठा हो जाता है नीचे, बहुत सारा सेडिमेंट्स इकट्ठे हो जाते हैं, तो कई बार जहाज फंस जाता है। The port facility for the land locked Nepal and Bhutan, Nepal और भूटान के लिए पोर्ट बहुत फायदेमंद है, क्योंकि अगर यहाँ बात कर लें ठीक है ना। तो नेपाल और जो भूटान है ये यहाँ ये पोर्ट, तो पूरा सामान भूटान और नेपाल का भी जो माल आता है दुनिया भर से, और इनके माल को भेजने के लिए पोर्ट तो चाहिए, तो यहाँ पर ये अपने को टैक्स देते हैं बाकायदा अपना सामान भेजने के लिए, तो ये पोर्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलें भाई, तो यहाँ पर जो है ये, ये है आपका पोर्ट कांडला पोर्ट और ये है आपका मुंबई पोर्ट। इसका प्रेशर कम करने के लिए ये पोर्ट बन गया। साथ में हल्दिया पोर्ट की अगर हम बात करें, ये हल्दिया पोर्ट है, तो नेपाल का सामान और भूटान का सामान इसी के थ्रू आता जाता है, तो हमको टैक्स का फायदा होता है, पैसे कमा लेते हैं हम भी इन देशों से, ठीक है। Simple. Mumbai port the biggest port है, द लार्जेस्ट ऑयल टर्मिनल भी है मुंबई पोर्ट, ठीक है ना। साथ में मुंबई में दो पोर्ट हैं भाई, मुंबई में क्या है, दो पोर्ट है, एक मुंबई पोर्ट है, एक जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है। मुंबई पोर्ट नेचुरल है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी मुंबई में आर्टिफिशियल है और सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है Jawaharlal Nehru port. Satellite port of the Mumbai है ना, सैटेलाइट पोर्ट का मतलब इसका मुंबई पोर्ट का वजन कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया है। Largest container port in India, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आज पूछे कि largest container port of India कौन सा है, तो आप बोलोगे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई। और सबसे बड़ा पोर्ट कौन सा है इंडिया में, तो मुंबई पोर्ट। तो मुंबई में दो पोर्ट है, एक मुंबई पोर्ट के नाम से और एक जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से। मरमागांव पोर्ट जो है suited for the river estuary and iron ore export to the Japan, ठीक है ना। तो ये जुआरी नदी पर है, ठीक है ना। एस्चुरी मतलब आप समझते हो डेल्टा और एस्चुरी, जिसका पानी जाके नदी में, समुद्र के अंदर जाके सीधा मिल जाता है, ठीक है ना, डायरेक्टली फैलता नहीं, डेल्टा नहीं बनाता, उसे एस्चुरी कहते हैं। तो एस्चुरी बहुत छोटी होती है साइज़ में, तो वहाँ ये पोर्ट बना हुआ है और ऑयल आयरन ओर एक्सपोर्ट होता है जापान को। जो आयरन ओर कर्नाटक में और गोवा और महाराष्ट्र में खुदता है, वो पूरा का पूरा इस पोर्ट के थ्रू जापान चला जाता है। New Marmagao port Karnataka, export iron ore, आपको पता है कि हॉस्पेट, बेलारी, बाबूदान, कुद्रेमुख जैसे बहुत सारी माइनिंग एरियाज़ हैं, ठीक है ना। और उन माइनिंग एरियाज़ के थ्रू जो आयरन ओर निकला है वो यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया जाता है चाइना को, ऑस्ट्रेलिया को और जापान को। हल्दिया पोर्ट की बात कर लें तो reduce the congestion of the Kolkata port, Paradip port the deepest harbour, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछेगा आज, पूछेगा सबसे बिगेस्ट पोर्ट कौन सा है, तो आप बोलोगे मुंबई पोर्ट। सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट कौन सा है, आप क्या आंसर दोगे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, ठीक है ना। आयरन ओर जापान को कहाँ से एक्सपोर्ट होता है, मरमागांव पोर्ट गोवा से एक्सपोर्ट होता है, ठीक है, ओके। सबसे डीपेस्ट पोर्ट कौन सा है, तो पारादीप पोर्ट जो है वो सबसे डीपेस्ट पोर्ट है, सबसे डीपेस्ट है ना। Handle for the very large vessel, बड़े बड़े वेसल्स के लिए पोर्ट बहुत ज़रूरी है, है ना। और एक्सपोर्ट आयरन ओर उड़ीसा के अंदर, आंध्र प्रदेश के अंदर, बंगाल में जो भी आयरन ओर निकलता है वो यहीं से अलग अलग देशों में एक्सपोर्ट होता है। Visakhapatnam port Andhra Pradesh, land locked harbour, ये लैंड लॉक्ड हार्बर है भाई आंध्र प्रदेश के अंदर। डॉल्फिन नोज करके आ, हिल है, उससे ये घिरा हुआ है, ठीक है ना। Connected by sea by the canal, है ना, और कैनाल के थ्रू कनेक्टेड है।
चेन्नई पोर्ट की बात है तो oldest port of the India है ना, ये ओल्डेस्ट पोर्ट है चेन्नई पोर्ट, ठीक है, oldest port. Kochi the situated the head of the Vembanad Kayal है ना, queen of the Arabian. Vembanad Kayal मतलब वेमनाथ झील के साथ में लगा हुआ है। और कोची पोर्ट को जो है वो क्या कहते हैं, queen of the Arabian sea, queen of the Arabian sea कहते हैं। यहाँ पे बहुत बड़ा शिपयार्ड भी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है इंडिया के लिए, ठीक है ना। ओके, द तूतीकोरिन पोर्ट की बात कर ले, तूतीकोरिन पोर्ट जो है वो यहाँ, यहाँ है तमिलनाडु के अंदर। The Chennai pressure Ennore Tamil Nadu, ठीक है ना, प्रेशर कम करता है एनोर पोर्ट का, ठीक है ना, एनोर पोर्ट भी तमिलनाडु में ही है। 25 kilometre north of the Chennai relieve the Chennai pressure. तो चेन्नई पोर्ट जो है, है ना, उसका भी प्रेशर कम करता है तूतीकोरिन पोर्ट। और तूतीकोरिन पोर्ट जो है वो नेवल बेस भी है एक बहुत बड़ा। तो ये इंपॉर्टेंट पोर्ट्स है भाई, ये क्या है, ये इंपॉर्टेंट पोर्ट्स है। अब एयर ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात कर लें इंडिया के अंदर, तो अब भारत में एयर ट्रांसपोर्ट भी बहुत बढ़ रहा है। भारत की पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा है, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है, बाहर के लोग आ रहे हैं, बाहर की इंडस्ट्रीज आ रहे हैं, तो धीरे धीरे एयर ट्रांसपोर्ट भी बढ़ रहा है और एयर कार्गो शिपमेंट भी बढ़ रही है, ठीक है ना। बहुत सारे लग्जरी गुड्स जो हैं, ठीक है ना, जो बहुत महंगे होते हैं, उनको जल्दी पहुंचाने के लिए एयर ट्रांसपोर्ट का ही हम यूज़ करते हैं। एयर ट्रांसपोर्ट के थ्रू हम कहीं पर भी एक्सेस कर सकते हैं। आप सियाचिन भी सामान भेज सकते हो, कश्मीर, लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश, और जल्दी से सामान भेज सकते हो। तो एयर ट्रांसपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं बता रहा हूँ आपको कि पर कैपिटा इनकम बढ़ गई है, तो लोग आजकल जैसे रोडवेज बसों में सफ़र करते थे वैसे आजकल फ्लाइट्स में सफ़र करते हैं, ठीक है ना। तो लगातार एयर ट्रांसपोर्ट का भी सिग्निफिकेंस बढ़ता जा रहा है इंडिया में। It has the advantage taking the least time to to carries the handling the volume of the perishable goods over the long time distance, है ना, जो बहुत जल्दी ख़राब हो सकते हैं, बहुत महंगे होते हैं, उनको बहुत जल्दी कहीं पर भी भेजने के लिए आप एयर ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हो। It is very costly and unsuitable for the carrying a heavy and the bulky commodities. बहुत भारी सामान, गेहूं चावल भेजने के लिए आप इसका यूज़ नहीं कर सकते हो, अगर आप बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात कर रहे हो। हाँ, फौजियों को गेहूं चावल पहुंचाना तो आप भेज सकते हो, अलग बात है, देश हित की बात है, लेकिन अगर बिजनेस कर रहे हो तो बल्कि और लार्ज मटेरियल नहीं भेज सकते। इसकी एक क्षमता होती है पच्चीस, तीन, तीस, तीस टन, सौ टन, डेढ़ सौ टन, तीन सौ टन, बस इतना ही है ना, बहुत ज़्यादा नहीं। At present we have the twelve international airport and one one two the domestic airport in the country, ठीक है ना। तो अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, गोवा, गुवाहाटी, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई, तिरुवनंतपुरम, 25 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ठीक है ना। क्या है, 25 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है हमारे पास में इन प्रेजेंट, ठीक है ना। 25 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो 25 कर देते हैं 25, और 25 में से 12 एयरपोर्ट मेजर एयरपोर्ट्स हैं, ठीक है, ठीक है। तो हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई, तिरुवनंतपुरम, श्रीनगर, जयपुर, कालीकट, नाग, नागपुर, कोयम्बटूर, कोचीन, लखनऊ, पुणे, ठीक है ना। ओके ओके, चंडीगढ़, मैंगलोर, विशाखापत्तनम, इंदौर, पटना, भुवनेश्वर, कान, किन्नौर, ठीक है ना, कन्नूर, ठीक है ना। तो ये बहुत 25 इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट जो हैं वो इंडिया के अंदर सिचुएटेड है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारे इंडिया का टोटल international trade है, ठीक है ना, जो कि इंडिया को लगातार आगे बढ़ा रहा है। अब हम लगातार जो बहुत बड़ी शक्ति बन रहे हैं। अब एक रिकैप की अगर हम बात कर लें तो पोर्ट Snatched by the partition Karachi in Chittagong. Karachi चला गया पाकिस्तान के पास, चिटगोंग चला गया बांग्लादेश के पास। बांग्लादेश पहले पूरी पाकिस्तान हुआ करता था। The port compound lost Kandla and Diamond Harbour, इनकी जगह फिर हमने कांडला गुजरात में और डायमंड हार्बर कलकत्ता में बना लिया, नुकसान की भरपाई कर ली, है ना। तो सी पोर्ट्स की बात करें तो कांडला पोर्ट है, मुंबई बिगेस्ट पोर्ट है, Jawaharlal Nehru port largest container port है, मरमागांव पोर्ट जुआरी एस्चुरी है वहाँ पर सिचुएटेड है, new Mangalore port iron ore export करता है, और कोची पोर्ट अरेबियन सी में है, queen of the Arabian sea कहते हैं, ठीक है। साथ में sea ports Kolkata river wine port है, रिवर पर है, हुगली रिवर पर, इनलैंड पोर्ट है, याद रखना है। हल्दिया पोर्ट सेटेलाइट पोर्ट है आपके कोलकाता पोर्ट का, पारादीप डीपेस्ट हार्बर पोर्ट है उड़ीसा के अंदर, विशाखापट्टनम लैंडलॉक्ड पोर्ट है। क्वेश्चन पूछते सीधे से क्वेश्चन पूछें direct. Chennai port oldest port है, और तूतीकोरिन पोर्ट, ठीक है, ओके। International trade की बात करें तो ये एयरपोर्ट्स हैं भारत के, अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, गोवा, गुवाहाटी, हैदराबाद, कोची, कलकत्ता, मुंबई, तिरुवनंतपुरम, श्रीनगर, जयपुर, कालीकट, नागौर, नागपुर, सॉरी नागौर तो राजस्थान में, नागपुर इन महाराष्ट्र, कोयम्बटूर, ठीक है ना, लखनऊ, पुणे, चंडीगढ़, मैंगलुरु, विशाखापत्तनम, इंदौर, पटना। नाम याद नहीं करने सबके, है ना, नाम याद नहीं करना सबके, पता चल नाम याद करने लगे। एक्सपोर्ट्स की बात कर लें तो हम लोग फ्लोरी प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं, मिन मेरीन प्रोडक्ट्स, मछलियाँ वगैरह, है ना, sea food, sugar, fresh food, engineering goods को एक्सपोर्ट करते हैं। डिक्रीज जो हुआ है एग्रीकल्चर एलाइड प्रोडक्ट्स हुआ है, कांस्टेंट जो बना हुआ है और मिनरल्स और मैन्युफैक्चरिंग गुड्स लगातार कांस्टेंट बना हुआ है, हम इंडिया से कर रहे हैं। इंपोर्ट जो है हम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और कैपिटल गुड्स का सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं हम लोग, मंगवाते हैं। और जो डिक्रीज हुआ है फूड अलाइड प्रोडक्ट्स, पहले हम फूड्स भी मंगवाते थे, ग्रेन्स भी मंगवाते थे, वो धीरे धीरे अब कम हो गए हैं, ठीक है ना। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं, अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है ना। डायरेक्शन ऑफ ट्रेड जो है एशिया और आसियान से thirty three to fifty seven point three और यूरोप और अमेरिका से फोर्टी टू और थर्टी पॉइंट एट परसेंट करते हैं। मेजर ट्रेडिंग पार्टनर जो है हमारे वो यूएई, चाइना और यूएस हैं, ठीक है ना। और major to the double international trade, import liberalisation, reduction of the import decline, change from the process to the product patient, ये मैं पढ़ा चुका हूँ, है ना। तो यहाँ अपन जो है वो मेजर जो है वो चेंजेस कर रहे हैं, ठीक है, ओके। चलें भाई, ये हो गया आपका, तो ये आपका रिवीजन भी हो गया साथ में, क्या हो गया आपका रिवीजन भी हो गया जो पढ़ाया। सबसे इंपॉर्टेंट है ऐप को डाउनलोड करना, क्या इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है ऐप को डाउनलोड करना, ठीक है ना। कोड है मेरा वाई सर जी ट्वेंटी, ये मेरा कोड है फर्स्ट। दूसरा मेरा email ID Y A S H Yashwardhan dot Singh at the rate Adda twenty four seven dot com, है ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप CUET Adda247 का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको नोट्स मिलेंगे। वन शॉट की प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन दे रखा है, साथ में चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें। और ये मेरा ईमेल आईडी आपकी मेंटरशिप के लिए, आप मुझसे बातचीत कर सकते हैं, कुछ भी आपको पूछना हो, बात करनी हो, ठीक है। साथ में ऐप को डाउनलोड करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या करें, गूगल प्ले स्टोर पर जाएँ, ऐप स्टोर पर जाएँ और अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का ऐप डाउनलोड करें, ठीक है।
ऑल कोर्सेज पे जाएँ आप, ऑल कोर्सेज जा करके आप जो है वो U G P G entrance choose करें, फिर आप C U T U G choose करें, सी यू टी महापैक चूज़ करें, ठीक है ना। सी यू टी महापैक चूज़ करने के बाद आप व्यू ऑल में जाएँ, ठीक है, और व्यू ऑल में जाने के बाद में जो है वो आर्ट्स डोमेन में जाएँ आप, ठीक है ना। आर्ट्स डोमेन में जाने के बाद आप बाय नाउ पर क्लिक करें और यहाँ पर कोड लगाएं वाई सर जी ट्वेंटी, ठीक है ना, अप्लाई कर दें। तो वाई सर जी ट्वेंटी कोड और चौदह हज़ार नौ सौ उनचालीस रुपये का आपको पड़ेगा ट्वेल्थ प्लस सी यू टी, ठीक है ना। सी यू टी, सी यू टी में आपको जी टी प्लस लैंग्वेज और चार डोमेन, और ट्वेल्थ के भी चार डोमेन कौन कौन सब्जेक्ट मिलेंगे आपको। मोहिन सर पढ़ाएंगे पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री पढ़ाएंगे अनीता मैम, ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा आपका अपना यशवर्धन, और इकोनॉमी जो पढ़ाएंगे वो प्रिंस सर पढ़ाएंगे। साथ में ही महापैक लेने का फ़ायदा ये है कि आपको फिर कोई बैच नहीं लेना, सभी बैचेस में आपको फ्री एंट्री मिलेगी। रिवीजन बैच और पेपर प्रैक्टिस बैच आपको फ्री मिल जाएंगे, अनलिमिटेड टेस्ट पेपर मिल जाएंगे, अनलिमिटेड आपको जो है मतलब साथ में आपको बुक्स मिल जाएंगी, ठीक है ना। और पूरे साल भर ही चलता रहेगा आपके साथ के अंदर ही डेली लाइफ क्लासेस होंगी, बाद में वो क्लासेस रिकॉर्ड दिखेंगे आपको, डी पी पीज आपको मिलेंगे, रिवीजन बैचेस मिलेंगे आपको, प्रैक्टिस पेपर बैच मिलेंगे, डाउट सेशंस अलग से मिलेंगे। Yashwardhan dot Singh at the rate Adda twenty four seven मेरी ईमेल आई डी भी मैं दे चुका हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। और वाई सर जी ट्वेंटी मेरा कोड है डिस्काउंट के लिए, मेरा डिस्काउंट तो मेरी हेल्प आपको दिन रात मिलती रहेगी आपकी प्रिपरेशन के अंदर। साथ में जी टी प्लस लैंग्वेज भी आपको इसके अंदर मिल रहा है। जी टी में क्वांट, रीजनिंग, आपको जी के लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, खुश रहें, आबाद रहें, जिंदाबाद रहें, हंसते खेलते गाते रहें और जुड़े रहें CUET Adda247 के साथ में। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, आज का एक छोटा प्रयास कल की एक बहुत बड़ी सफलता बन सकता है। तो गौर करें, ऐप डाउनलोड करें और वाई सर जी ट्वेंटी कोड लगाएं। धन्यवाद। हम आपकी सफलता में सहयोगी बनना चाहते हैं। Thank you so much.